सावन मासिक शिवरात्रि 2024। सावन के महीने में इस दिन है मासिक शिवरात्रि, जाने पूजा का शुभ मुहूर्त, विधि और महत्व। Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन से प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास है। आज के वीडियो में बताने वाली हूँ सावन का मासिक शिवरात्रि कब है 2024 में। सावन मासिक शिवरात्रि 2024, सावन के महीने में इस दिन है मासिक शिवरात्रि, जाने पूजा का शुभ मुहूर्त, विधि और महत्व। सावन के महीने में मासिक शिवरात्रि का पर्व कब आएगा और किस दिन किस मुहूर्त में शिव की आराधना करना शुभ रहेगा, आइए विस्तार से जानते हैं। सावन मासिक शिवरात्रि 2024। सावन का महीना शिव आराधना के लिए बेहद पवित्र माना जाता है। इस महीने के दौरान जो मासिक शिवरात्रि का पर्व आता है उसे भी बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। शिव भक्त इस व्रत को रखते हैं और भगवान शिव की विशेष पूजा अर्चना करते हैं। साथ ही शिव मंदिर में भी इस दिन भक्तों का तांता लगा रहता है। ऐसे में आइए जान लेते हैं कि साल 2024 में मासिक शिवरात्रि कब है, इसका शुभ मुहूर्त कब है और इस दिन पूजा की विधि क्या होगी। सावन शिवरात्रि 2024। साल 2024 में सावन मासिक शिवरात्रि का व्रत 2 अगस्त को रखा जाएगा। मासिक शिवरात्रि का त्यौहार कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को रखा जाता है। 2 अगस्त को चतुर्थी तिथि दोपहर तीन बजकर सत्ताईस मिनट से शुरू होगी और 3 अगस्त को तीन बजकर इक्यावन मिनट तक रहेगी। चतुर्थी तिथि चतुर्थी तिथि रात्रि काल 2 अगस्त को ही होगा, इसीलिए मासिक शिवरात्रि का व्रत 2 अगस्त को ही रखा जाएगा। का शुभ मुहूर्त, पूजा के लिए शुभ मुहूर्त 2 अगस्त 2024 शाम 7 बजे से रात्रि 8 बजे तक है। पूजा विधि, सावन शिवरात्रि की पूजा विधि इस प्रकार है। व्रत और स्नान। शिवरात्रि के दिन प्रातःकाल जल्दी उठकर स्नान करें और स्वच्छ वस्त्र धारण करें। इसके बाद शिवरात्रि के व्रत का संकल्प लें। पूजा की तैयारी, पूजा स्थल को स्वच्छ करें और गंगा जल छिड़क कर इस स्थान को शुद्ध करें। पूजा के लिए भगवान शिव की मूर्ति या शिवलिंग स्थापित करें। शिवलिंग को पंचामृत, दूध, दही, घी, शहद और शक्कर से स्नान कराएं। इसके साथ ही स्नान करवाने के बाद अंत में शुद्ध जल डालें। पूजा सामग्री: पुष्प, भांग, धतूरा, चंदन, अक्षत, रोली, धूप, नैवेद्य, फल, मिठाई, दीपक, पान, सुपारी, बेलपत्र और दक्षिणा। पूजा विधि, भगवान शिव को गंगा जल, दूध, दही, घी, शहद और शक्कर से स्नान कराएं। शिवलिंग पर बेलपत्र, पुष्प, भांग और धतूरा अर्पित करें।
धूप और दीप जलाकर भगवान शिव की आरती करें। इसके साथ ही शिव मंत्रों का भी जाप कर सकते हैं। इसके साथ ही शिव मंत्रों का जाप भी कर सकते हैं। नैवेद्य अर्पित करें और प्रसाद बांटें। दिन भर उपवास रखें और भगवान शिव के भजन कीर्तन करें। रात्रि में जागरण करें और संभव हो तो शिव पुराण का पाठ भी करें। व्रत रखने वाले को गलती से भी दिन में नहीं सोना चाहिए। इस दिन प्रातः काल में भले ही सामान्य रूप से भगवान शिव की पूजा आप कर सकते हैं, लेकिन शाम के समय पूरे विधि विधान से पूजा करें। व्रत का पारण अगले दिन प्रातःकाल भगवान शिव की पूजा अर्चना करने के बाद व्रत का पारण करें। सावन शिवरात्रि का व्रत और पूजा करने से भगवान शिव की असीम कृपा आपको प्राप्त होती है और जीवन में सुख, शांति और समृद्धि प्राप्त करते हैं। आप सभी को हमारा ये सावन शिवरात्रि वीडियो प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल। Thanks for watching, keep support.